इसमें हम पार्ट दस आँख मिचोनी खेल खता देखेंगे. पार्ट दस आँख मिचोनी रचा अपना ग्रहकारी समात कर चुकी थी. तबी उसकी सहली साक्षी आ गई. वह बोली रचा बगीचे में केलते हैं. रचा ने कहा क्या खेलेंगे? साक्षी बोली आज आँख मिचोनी केलते हैं. चलो और सातियों को भी बुला लेते हैं. बाहर आकर उन्होंने अहमद और मोहन को आवाज लगाई. आओ, हम सब आँख मिचोनी खेलें. मोहन अपने भाई अक्षई को भी बुला लाया. सामने से रतू भी आ रही थी. साक्षी ने उसे भी बुला लिया. फिल शुरू हो गया. रचा एक जाडी के पीछे खड़ी हो गई. वह सब से बोली मैं आँखी मूद रही हूँ. तुम सब छिप जाना. फिर वहजो से बोली लुक छिप जाना मकरी का दाना राज्या की बेटी आई रे. सब इधर उदर भागने लगे. कोई पेड के पीछे चिप गया और कोई जाडी के पीछे. रचा ने पहले इधर उदर देखा. उसे कोई भी न दिखी. फिर वह पेड की और भागी और बोली चूलिया चूलिया मैंने अक्षे को चूलिया. अब अक्षे की बारी थी वह पेड के पीछे जाकर बोला लुक छिप जाना मकरी का दाना राजा का बेटा आया रे. रतु, अहमद, साक्षी, रचा और मोहन सब इधर उदर दोडे और चिक गए. अक्षे ने सब जगह देखा. कोई दिखाई न पड़ा. तबी उसे हलकी सी आवास आई. वह समझ गया और सिधा माली के गर के पीछे बागा. रतु और मोहन भाग गए. अहमद पकड़ा गया. अब अहमद की बारी थी. इस तरह आँख मिछोनी का खेल बहुत देर तक चलने चलते रहा. शाम होने कोथी. साक्षी बोली. चलो अब अपने अपने घर चले. अंदेरा होने वाला है. मा कहती है. सूरज डलने से पहले घर पहुझना टीक है. सब अपने अपने घर की तरफ भागे. भागे. साक्षी बोली. आज तो मजा आ गया आँख मिछोनी खेलने में. अभ्यास. शब अर्थ. ग्रहकार्य. गर पर करने का काम. होमवर्क. समात. खतम. टु फिनिश. आँख. मूधना आँख बंद करना. टु क्लोस वन्स आइस. और तरफ टु वर्च. पार्ट बोद. प्रशनों के उत्तर दो. Answer these questions. मोखिक. आँख मिछोनी का केल कैसे केला जाता है? बाहर खेले जाने वाले पांच खेलों के नाम बताओ. साक्षी ने सब को घर चलने के लिए क्यूं कहा? लिकित. साक्षी और रचा ने किस को आवाज लगाई? साक्षी और रचा ने अपने मित्रों अहमद और मोहन को आवाज लगाई. सब क्या खेल रहे थे? सब आँख मिछोनी का केल खेल रहे थे. सब बच्चे कहा कहा चिप रहे थे? कोई पेड़ के पीछे, कोई जाड़ी के पीछे और कोई माली के घर के पीछे चिप रहे थे. अक्षई माली के घर के पीछे क्यों बागा? क्योंकि वह से हलकी सी आवास आई, अक्षई को समझ गया कि वह कोई चिपा है. इसलिए वह माली के घर के पीछे बागा. आख मिचोनी के खेल में अपने मित्र को कैसे डूंडोगे? हम अपने मित्र को देख कर और सुनकर डूंडेंगे. भाशा अज्ञान बोल बोल कर पड़ो, read aloud. रतू, रशी, रचा, पक्षी, रक्षा, साक्षी, जरा, जोर, आवाज, साफ, तरफ, सफाई, पाच से चुनकर शब्द लिको, find the words and write. आवाज, जोर, मजा, जाड़ी, खड़ी, पेड़. ये क्या कर रहे हैं? लिखो, what are they doing? लिखना, दोडना, खेलना, बजाना, गाना. संकेत, ये सब काम है, हम ये काम करते हैं, ये क्रियर शब्द है. इन शब्दों को बहुअचन लिखो, write the plurals, सहेली, सहेलिया, जाड़ी, जाड़िया, बेटी, बेटिया, तहनी, तहनिया, दाना, दाने, बगीचा, बगीचे, आवास, आवाजे, आख, आखे. सोचो और लिखो. आप घर के अंदर कौन-कौन से खेल खेलते हैं. नेम सम इंडोर गेम्स. केरम, लूडो, शतरंग. अपने प्रिया खेल के बारे में पांच वाकी लिखो. Write five sentences about your favorite game. मुझे आख मिचोनी केल बहुत पसंद है. क्यूंकि हम चिप सकते हैं और हमारे मित्र हमें ढूनते हैं. मुझे आख मिचोनी खेलने से बहुत आनन्द आता है. और ये खेल बाहर खेलने का खेल है. कुछ करने को अपने प्रिया खिलाडियों के चित्र इखटे कर एल्बम में लगाओ. Reading for pleasure सबके साथ. इधर उधर मत जाओ. मेरे पीछे पीछे चलो. मामा वह देखो. कितना मटर. अरे क्या कहे रहा है. वे तो चिलके है. चलो वही चलो. उन चिलकों में कुछ दाने होंगे. सबका पेट भर गया. अब मेरे पीछे पीछे आओ. मैं तो और दाने खाऊंगा. अकेले अकेले वा बहुत स्वाध है. ओ ओ अरे रोक्यों रहे हो. ओ दाना फस गया. बगूला भईया. मेरे मुन्मुन के गले में मटर का दाना. इतनी लंबी चोंच किस काम आएगी. मुन्मुन मुहक खोलो. लो निकल गया दाना. धन्यवाद बगूले मामा. मा मैं सब के साथ साथ रहूंगा. मा की बात मानूंगा. अकेले अकेले ख़बी नहीं खाऊंगा. इदर ये पार्ट समाप्त होता है. धन्यवाद.